जालंदर के जेपी नगर स्थित अगरवाल लिबर एंड गट सूपर स्पेशालिटी अस्पताल की टीम ने एक ऐसे मरीज को ठीक करने में सफरता हासल की है जिसकी स्थिती काफी गंभीर थी इस संबंद में जानकारी देते हुए अस्पताल के डॉक्टर मुनीश अगरवाल ने बताया कि उनके पास दस दिन पहले एक मरीज आया था जो की पेट, दर्द, उल्टिया, बुखार तथा सास में तकलीफ होने से ग्रस्त था जिसकी हालत काफी गंभीर थी और उसकी मौत भ इवर में पस भरी हुई है, जो की रिसकर पूरे पेट में फैल गई थी, जिस कारण उसके गुर्दे तथा फेफडे भी संक्रमित हो रहे थे। इन सब चीजों को देखते हुए मरीज का ततकाल ऑपरेशन करना पड़ा और ऑपरेशन के बाद मरीज की हालत में सुधार भी दिखा, अबुक्त मरीज को अस्पताल से छुट्टी मिल गई है और मरीज पूर्ण रूप से ठीक है और वे खाना भी पूर्ण रूप से खा रहा है, जिसका श्रे अगरवाल अस्पताल की पूरी टीम को जाता है, इसरान उन्होंने उन सब लोगों का आभार व्यक्त किया जिन्होंने मिलकर मरीज की सेवा की और उनका इलाज करवाया, मरीज की माली हालत को देखते हुए उन्होंने कम दामों में मरीज का ओपरेशन तथा इलाज किया, जालंधर से बलविंदर मान के साथ खुशदीप से ठीकी रिपोर्ट अगरवर्ड हॉस्पोली टीम देना आज जो दी जान बचा लिती गई है ते इस अड़ा पेशन है का मिस्टर कली इस अड़ेकुल दस की दिन पहले साड़ेकुल दाखिल होया सी एदे पेट बहुत दर्द सी उल्टियां सी बुखार सी जिए अपर स्कैनिंग कराये सारा जैर फैल गया सी और जैर लीवर गिड्नियां सब जगा चला गया सी यह दा बीपीवी कट गया सी तो साँ चड़ना शुरू हो गया सी ते बारवी डॉक्टरों दिखाया सी और कैता सी नबबे परसंट भी मौत राइक भी इनने नहीं बचना ते बहुत ही गरीब सी अन्हों पाद लगया कि अन्हों अर्जेट ऑप्रेशन दी लोड़ा है कि सारी पास पेट्ट साफ करनी जदूरी है अदर्वाइस इनने नहीं बचना पर असे इतको पैसी थी कमी सी असे कट तो कट पैसे अनल सारी मौलेवले ने थोड़े पैसे जोड के जिनने थोड़े सारी को दाखिल है आज जी चुटी कर रहे हैं जो ठीक है मूरा ही खाना का रहे है कोई पेट चपास नहीं है कि अन्हों से दवाई भी आज लिक के कार पेज रहे हैं आज बहुत खुश है ते मैं चानना कि कोई भी पेशेंट अगगी किसी भी पेशेंट नो कदे कोई कि अन्हीं ना कि ताई कि हूँ अधियो अधिया या जो तकलीफ नहीं है गी अखिए हैं जी जो जालो प्रॉलम सिगी मेरे कि वेरे किया क्या प्रॉब्म सिगी मेरे फ्लोवनों मेरे ना अच्छी ते दर्द बोग अंदी सीगी मेरे तो एड़ा साब नो जेख्या भी हालत जादी घरावा एड़ा साब नो ने हां जी डर साब नो एफे मेनू एडमेंड कीता थे वो टंगर नाल में तरिक्के नाल वदिया बढ़ा लाज हो गया है वह जही उना अश्ट में भीलको शही है जिए मैं अजी वो वदिया तरिक्के ना कीता लाज है अच्छी जोदे काली आया थी ना उस जिन सानलावदा थी शायदे रात भी ना कटे इन्नी कंडिशन सीरियस ही अधा पूरा पेट तुरी अंतर पास फाट गी सी ते अधा बीपी उपी का सारा काट गया थी बट इनन भी सटे बड़ा विश्वास किता ते सांसमझा आया थे क कोईणी छोल्ड सिंपरो पैसे साड़ को काक्टा में हो इन ज yellow पैसे हुल जोड़ सके इन अस एक सीरिस यह इन दु सबचाया यवास्ट ना थी तर्फ एक सानस्योंसा रड़ा जी बचाए तब नभीन शर्मा सीनियर मेडिकल ऑफिसर अगरवाल हॉस्पिटल दे विच मैं पिछले लगबग पंच साधे पंच साल तो डॉक्र मुनीश देनाल है गा ते यह जो सा डर केस ताड़े सामने अज जासी किता है गा इस नौट अफस्ट केस इस तो पहले भी काफी केस होए है मेर जो आया सी सैचुरेशन भी विदाउट ऑक्सीजन जो है 65-70 दे बिच बिच आ रही सी ऑक्सीजन लगान तो बात भी 80-85 इदे बिच रह रही थी बट राइट नो पेशेंट ता डे सामने है एकदम स्टेबल है एकदम ठीक है ना कोई फीवर ना कुछ डे बनता है इदा फ है एंड ए सब कुछ डॉक्टर मुनीश दे करके हुए आएगा विकास ही जवेल एजुकेटेड एंड रिजल्ट जो आता डे सामने है पेशेंट ने भी ता अनुदस्य आएगा ठीक है एंड ए भी नहीं है कि हां भी कुछ इदा ए वचारा बहुत हैं टू मौथ जनू कह के लिए पूरे पेंड वाले आने किसे संस्थाने मिलके दी सेवा किती है